ऐसा लगा था कि अब मेरी शादी हो गई, मेरा पति है, मेरा बच्चा हो जाएगा।
जी हाँ दोस्तों, इस वक्त जो है Rakhi Sawant drama queen, entertainment queen Bollywood की Rakhi Sawant का दुख जो है कम होने का नाम ही नहीं ले रहा है, बल्कि दुख जो है Rakhi Sawant के बढ़ते जा रहे हैं। Rakhi Sawant ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें अपनी प्रेगनेंसी और मिसकैरेज का वीडियो जो है जारी किया है। उसमें सारी बातें आदिल खान दुरानी को लेकर जो है कही है Rakhi Sawant ने। रोते रोते बिलखते बिलखते राखी की ये वीडियो जो है वायरल हो गई और फैंस जो है राखी की इस वीडियो को देखकर फूट फूट कर वो भी वो रो रहे हैं राखी को इस तरह से रोता देखकर, बिलखता देखकर। लेकिन वहीं आज जो बुरी खबर सामने आई है Rakhi Sawant के फैंस के लिए वो ये आई है कि आदिल खान दुरानी को बेल तो नहीं मिली, लेकिन मैसूर पुलिस की कस्टडी में जो है वो चला गया है। आपको बता दें आज रवाना होंगे और 24 को पेशी होगी मैसूर के अंदर। लेकिन Rakhi Sawant ने यह साफ कहा है कि मैंने जो केस डाला है इस पर, ये जो चार सौ अट्ठानवे, तीन सौ सतहत्तर, चार सौ छह, तीन सौ तेईस, पाँच सौ चार और पाँच सौ छह जो धाराएं लगी है आदिल खान दुरानी पर, वो वापस नहीं होंगी। ये एफआईआर दर्ज रहेंगे और लगातार केस जो है चलता रहेगा। राखी के वकील ने भी यही कहा है और 24 के बाद हो सकता है तो आदिल खान दुरानी फिर से मुंबई पुलिस कस्टडी में जो है आएगा। लेकिन आपको बता दें रिमांड पर नहीं है इस वक्त आदिल खान दुरानी, ना मैसूर पुलिस कस्टडी और ना ही मुंबई पुलिस कस्टडी के, बल्कि इस वक्त जो है मुंबई में है और आज रात कल सुबह जो है मैसूर के लिए रवाना होंगे, ऐसी खबर सामने आई है। इसी बीच आपको बता दें Rakhi Sawant ने आज वीडियो जारी कर ये कहा कि मेरा इतना बड़ा ऑपरेशन हुआ, मिसकैरेज के बाद आदिल ने सबके सामने बताने से मिसकैरेज की बात जो है मना कर दिया। ऑपरेशन के बाद मेरे डॉक्टर ने आदिल को कहा था कि अभी 3 महीने तक आप इंटरकोर्स नहीं कर सकते, लेकिन आदिल नहीं माने, उन्होंने 10 दिन बाद ही शुरू कर दिया था। उसके बाद मैं प्रेग्नेंट हो गई थी, लेकिन डॉक्टर ने कहा था कि अगर ऐसा होता है तो आपकी जान को बहुत ज़्यादा खतरा है। जब मैं मराठी बिग बॉस में थी उस दौरान मैं प्रेग्नेंट थी, मैं वहां भी यह बात जो है बताई थी आदिल को, लेकिन आदिल हमेशा मना करता रहा। आज मैं माँ बनती, मैं एक बीबी बनती, मेरी सारी खुशियों पर जो है पानी फेर दिया आदिल खान दुरानी ने, उसे मैं छोड़ूंगी नहीं। सुनिए राखी ने किस प्रकार से बिलख बिलख कर जो है अपनी प्रेगनेंसी की बात बताई है इस वीडियो के अंदर, जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस वक्त राखी के फैंस भी फूट फूट कर रो रहे हैं। क्या कहना चाहेंगे आप इन सभी मामलों को लेकर, जरूर कमेंट कीजिएगा।
जिंदगी की पटरी, शादी हुई थी तो इतनी खुश थी मैं, ऐसा लगा था कि अब मेरी शादी हो गई, मेरा पति है, मेरा बच्चा हो जाएगा, पहला रमजान में रोजे रखूंगी।